नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। हम पढ़ रहे हैं Geography class 6 NCERT और आज हम पढ़ेंगे chapter number 5 major domains of the earth. इस चैप्टर को समझने के बाद आपको कुछ बातें समझ आएगी, जैसे हम अर्थ पर लोकेशन कैसे फाइंड करते हैं। पिछले चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं, लेकिन इसमें हम मोटी-मोटी एक और तरह की नई लोकेशंस कैसे निकालते हैं वो समझेंगे। उसमें हमने एग्जैक्ट लोकेशन निकालना सीखा था, यहाँ पर हम एक मोटी-मोटी लोकेशन जानेंगे कि हम कहाँ पर अर्थ पर एग्जिस्ट करते हैं। दूसरा, आपको कंपोनेंट ऑफ लाइफ के बारे में पता चलेगा। और तीसरी खास बात कि इस चैप्टर में आपको पिछले पढ़े हुए चैप्टर्स की एप्लीकेशन इसके अंदर मिलेंगी, तो ये चैप्टर इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है पढ़ना। अब आइए शुरू करते हैं इस चैप्टर में कि इसमें क्या खास बात है। दरअसल इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे अर्थ की कौन-कौन सी मेजर डोमेन्स हैं। मेजर डोमेन से जब हम बात करते हैं अर्थ की, तो उससे मतलब है वो कौन-कौन से कंपोनेंट हैं अर्थ पर जिनकी वजह से अर्थ पर लाइफ जो है पॉसिबल हो पाती है। तो अर्थ पर लाइफ किन कंपोनेंट्स की वजह से पॉसिबल होती है वो हम इसमें पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर सबसे पहले हम तीन कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर। ये तीन कंपोनेंट मिलकर एक, एक बनाते हैं पॉसिबल डोमेन जहां पर लाइफ होती है एग्जिस्ट, वो होती है बायोस्फीयर। यानी अर्थ की एक जो सबसे इंपॉर्टेंट जो डोमेन है वो है बायोस्फीयर। और ये कैसे बनती है? ये बनती है तीन कंपोनेंट्स यानी लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर से मिलकर। तो अगर हम ये बोल दें कि बायोस्फीयर जो है वो तीन इन कंपोनेंट्स से मिलकर बनता है, या फिर ये बोलें कि ये तीन कंपोनेंट्स बायोस्फीयर के पार्ट हैं, तो आप कहीं से भी कान पकड़िए, बात एक ही होगी। तो अब हम इस चैप्टर में समझेंगे कि लाइफ अर्थ पर एक्चुअल में पॉसिबल कैसे है। तो उसके लिए इन तीन कंपोनेंट्स को पढ़ेंगे, एक एक करके पढ़ते हैं। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं कि लिथोस्फीयर क्या होता है। लिथोस्फीयर जो कंपोनेंट है अर्थ का वो होता क्या है। दरअसल अर्थ का जो सॉलिड पार्ट होता है, जहां पर हम रहते हैं, जहां पर हम जितनी भी एक्टिविटीज है वो सब करते हैं, उसको हम कहते हैं lithosphere, solid part of earth. Earth का वो सॉलिड पार्ट जहां हम रहते हैं। अब अर्थ के सॉलिड पार्ट, पार्ट लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस रोल प्ले करता है? इंपॉर्टेंट रोल वो ये प्ले करता है कि हम सारी एक्टिविटीज, जैसे हम खुद का रहना, एग्जिस्टेंस हमारा, और दूसरी अगर हम खेती करते हैं, पेड़ पौधे उगते हैं, घर बनाते हैं, वो सब सब अर्थ के सॉलिड पोर्शन पर होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है अर्थ का, जो कि सॉलिड पोर्शन है। अब जो लिथोस्फीयर होता है उसके अंदर हम देखते हैं सबसे पहले अर्थ के ऊपर जो सॉलिड पोर्शन होता है उसके अंदर सरफेस होता है कॉन्टिनेंट का और एक होता है ओशन का। जब हम अर्थ को मोटा-मोटा देखते हैं तो हम जानते हैं कि हमें ज़मीन दिखती है, ज़मीन दिखती है और कुछ जगह हमें पानी दिखता है। जहाँ पानी दिखता है उसको हम समुद्र कहते दे-, कह देते हैं।
अब जो समुद्र होता है, जो ओशन होता है, उसके नीचे भी एक ज़मीन होती है जिसको हम कहते हैं ओशन बेसिन। अब वो जो ओशन बेसिन है वो भी लिथोस्फेयर का ही पार्ट है। तो अर्थ के जो लिथोस्फेयर है उसके दो पार्ट हैं, एक जो ज़मीन वाला पार्ट है जो हमें दिखता है और दूसरा जो ओशन बेसिन है जो हमें नहीं दिखता, दोनों ही लिथोस्फेयर के पार्ट हैं। अब जो हमें दिखता है ज़मीन वाला पार्ट, उसे हम दरअसल कहते हैं कॉन्टिनेंट। कॉन्टिनेंटल सरफेस हम उसको कहते हैं क्योंकि हम क्योंकि हमने उसको अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में डिवाइड किया गया है, जो किया हुआ है, जो ज़मीन हमें दिखती है। ठीक है दोस्तों, अब ओशन का जो बेसिन है हमने उसको अलग अलग क्यों नहीं डिवाइड किया है, क्यों हमने उसको एक ओशन के उससे ही रेफर कर दिया है, हमने अलग से नाम क्यों नहीं दिए जैसे हम कॉन्टिनेंट्स को पढ़ते हैं। तो हम इसमें ये बता दें क्योंकि ओशंस जो है वो सारे एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, तो उसके अंदर कुछ डिफरेंशिएट करने जैसा नहीं है। भाई यहाँ का ओशन जो अटलांटिक का ओशन है वो पैसिफिक प्रशांत महासागर से कनेक्टेड है, तो इसमें डिफरेंशिएट अलग थलग करने जैसा कुछ नहीं है, इसलिए हम पढ़ते हैं सबसे पहले कॉन्टिनेंट। कॉन्टिनेंट में क्योंकि ज़मीन के जो टुकड़े हैं वो अर्थ पर अलग अलग हैं, वो कनेक्टेड एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं हैं, कुछ कुछ जुड़े हुए हैं, कुछ कुछ एक दूसरे से अलग हैं। तो मोटे मोटे तौर पर हमें ज़मीन के जो भाग हैं अर्थ पर वो अलग अलग दिखते हैं, तो हमने उन दिखने वाले भागों को सात अलग अलग कॉन्टिनेंट्स या फिर जिसे हम बोलते हैं महाद्वीपों में हमने उसको डिवाइड कर रखा है, जिसको हम बोलते हैं सेवन मेजर कॉन्टिनेंट्स हम पढ़ते हैं लिथोस्फेयर जब पढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सेवन मेजर अब एक बार कॉन्टिनेंट पढ़ने से पहले हम एक चीज़ ये समझ लेते हैं कि सी लेवल क्या होता है। जैसा कि हमने समझा कि जो सी है, तो जो ओशन है वो हर जगह एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, तो पानी जब एक दूसरे से जुड़ा रहेगा तो वो एक जगह दूसरी जगह फ्री फ्लो करेगा, बहेगा एकदम खुले तौर पर, तो जो वाटर लेवल है वो हर जगह सेम हो जाएगा। तो उसी तरह से सारे ओशन एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, तो इसी वजह से क्या होता है, जो ओशन का लेवल है, जो सी लेवल है, वो हर जगह सेम ही होता है। ठीक है, और इस वजह से हम उसको ले लेते हैं ज़ीरो। अब जो चीज़ सेम रहती है, जो चीज़ बदलती नहीं है, उसको किसी चीज़ का रेफरेंस लेना आसान हो जाता है और उसके रेफरेंस में हम चीज़ों को माप लेते हैं। जैसे हमने इक्वेटर को ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड लेके उसके रेफरेंस में बाकी चीज़, बाकी लैटिट्यूड्स को नापा था, उसी तरह से हम यहाँ पर क्या लेंगे, जो सी लेवल है उसको हमने ले लिया, यहाँ पर एक रेफरेंस पॉइंट ले लिया, ठीक है, जिसे हमने ज़ीरो मान लिया। अब जो भी अर्थ पर किसी भी चीज़ की ऊंचाई नापी जाएगी, किसी भी चीज़ की हाइट नापी जाएगी, वो इस ज़ीरो लेवल यानी ओशन के सी लेवल, इस सी लेवल के रेफरेंस में ही, इसके अनु, इसके रेफरेंस में ही नापी जाएगी। जैसे अगर आप एवरेस्ट की हाइट नापें तो वो भी सी लेवल से नापेंगे, अगर आप आ, क्या कहते हैं एंडीज पर्वत की हाइट नापें तो वो भी आप सी लेवल से नापेंगे। अब देखिए दोनों को बराबर मिल गया है रेफरेंस, तो हाइट नापना आसान हो जाएगा। ठीक है, वो देखेंगे।
ठीक है, तो अर्थ पर हम जब भी बात करते हैं किसी भी माउंटेन की हाइट की, तो वो दरअसल सी लेवल से ही ली जाती है। अब देखें माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है यहाँ पर वो है 8848 मीटर, यानी 8848 मीटर। वैसे अब ये नई जो हाइट अब नापी गई है चाइना और नेपाल के द्वारा, वो 86 सेंटीमीटर एक्स्ट्रा है। तो ये जो नई हाइट है अब एवरेस्ट की वो 8848.86 मीटर है। अब ये कहाँ से नापी जाती है? ये नापी जाती है सी लेवल से, यानी इसको मीन सी लेवल भी कहते हैं। यानी जो समुद्र का लेवल है उसको हमने मान लिया ज़ीरो, उससे ऊपर कुछ भी होगा तो उसकी हाइट हम नापेंगे मीटर्स में। तो ये तो हम नाप ली हमने हाइट। अब दूसरी बात, अगर हमें गहराई नापनी हो तो गहराई भी हम कहाँ से नापेंगे? सी लेवल से। तो हाइट हमने नापी पर्वत की, गहराई नापेंगे किन की? जो समुद्र के नीचे जो भी गहराई होगी वो हम यहाँ से नापेंगे। अब एक फेमस जो है गहराई जिसकी नापी जाती है वो है एक ट्रेंच। अब ये ट्रेंच क्या होता है? ट्रेंच आपको कुछ नहीं समझना अभी फ़िलहाल के लिए, आप ये समझ लीजिए एक ट्रेंच जो होता है वो एक खाई की तरह होता है जो समुद्र के नीचे जो सतह होती है, जो सरफेस होता है, उसके अंदर एक खाई की तरह बना हुआ होता है, उसे हम कहते हैं ट्रेंच, और वो बहुत गहरे होते हैं। अब इन ट्रेंच को डिटेल में पढ़ेंगे, कैसे बनते हैं, क्या होता है, ये पढ़ेंगे हम इलेवेंथ क्लास की जब Geography NCERT पढ़ेंगे तो वहाँ बहुत अच्छे से हम समझेंगे। तो ये जो ट्रेंच है ये एक तरह से खाई की तरह होता है, और सबसे फेमस जो गहरा ट्रेंच है वो है मरियाना ट्रेंच। अब ये मरियाना ट्रेंच कहाँ है, इसकी लोकेशन मैं बता दूं आपको, ये जापान है। जापान के यहाँ पर कुछ ऐसी शेप में ये मरियाना ट्रेंच है। तो अर्थ की सबसे ऊंचाई, ऊंची जो हाइट है, जो सबसे ऊंची जो पर्वत श्रृंखला है वो है एवरेस्ट, और उसकी हाइट भी नापते हैं मीन सी लेवल, यानी सी लेवल से नापेंगे यहाँ पर। और सबसे गहरी जगह कौन सी है, वो है मरियाना ट्रेंच, और वो कितनी गहरी है, वो एवरेस्ट से भी ज़्यादा गहरी है। तो आप ये समझ लिए जो सबसे गहराई अर्थ पर है, सबसे गहरी चीज़ वो अर्थ की सबसे ऊंची चीज़ से भी ज़्यादा ऊंची है। ठीक है, तो हमने ये समझ लिया कैसे हाइट नापी जाती है अर्थ पर और गहराई कैसे नापी जाती है। अब हम चलते हैं कि कॉन्टिनेंट्स क्या होते हैं। कॉन्टिनेंट्स जैसा हमने पढ़ा लिथोस्फीयर का पार्ट होते हैं, अर्थ के वो सॉलिड भूभाग, वो लैंड मास जो हमें आंखों से दिखते हैं अलग अलग, उनको हमने डिवाइड किया हुआ है सात कॉन्टिनेंट्स में। सात मेजर कॉन्टिनेंट्स कौन से हैं, देखिए मैं बताता हूँ। सात मेजर कॉन्टिनेंट्स हैं, एक ये नॉर्थ अमेरिका, दूसरा साउथ अमेरिका, तीसरा एशिया, चौथा अफ्रीका, फिर यूरोप, तो एक दो पाँच हो गए, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और एंटार्क्टिका। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने हो गए, सात मेजर कॉन्टिनेंट्स ये हैं। तो इन सात मेजर कॉन्टिनेंट्स को समझकर आपको अर्थ पर लोकेशन का अंदाजा होगा। जैसे अगर बोले इंडिया, तो इंडिया कहाँ पर है? इंडिया यहाँ पर एशिया कॉन्टिनेंट में है।
अब अगर आपसे कोई पूछे लंदन, लंदन कहाँ पर है, तो वो यूरोप कॉन्टिनेंट में है। कहाँ पर होगा? यहाँ पर कहीं लंदन होगा, ठीक है, ये रहा लंदन, यहाँ पर यूरोप कॉन्टिनेंट पे। अब ये नॉर्वे कहाँ पर है? नॉर्वे यूरोप में है। तो आप मोटा मोटा किसी को लोकेशन अगर बताएंगे तो कैसे बताएंगे, वो हम कॉन्टिनेंट की मदद से भी बता सकते हैं। जैसे अगर बोले ब्राज़ील, तो ब्राज़ील साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है। चाइना कहाँ पर है? एशिया कॉन्टिनेंट में। साउथ अफ्रीका कहाँ पर है? साउथ अफ्रीका यहाँ पर अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। तो मोटा मोटा अगर हम लोकेशन बताएं तो हमें समझ आता है। जब भी देशों की बात होती है तो हम देखते हैं कि हम कहते हैं कि ये वाला देश इस कॉन्टिनेंट में है या इस महाद्वीप में है, तो उससे हम कैसे उसकी लोकेशन हमें पता होनी चाहिए कौन सा कॉन्टिनेंट कहाँ पर है। तो नॉर्थ साउथ अमेरिका की पता चल गई, यूरोप, एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया और एंटार्क्टिका, ये हमें पता चल गए सात मेजर कॉन्टिनेंट्स कौन से हैं। अब एक एक करके हम इन सात मेजर कॉन्टिनेंट्स को पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हम सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट उठाएंगे वो है एशिया। एशिया जो है सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, जो कि one third, one third part है पूरे अर्थ का, वो कवर करता है। और इसके अंदर हम अब और जो पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा उसकी एप्लीकेशन जानेंगे, तो वो ये है कि एशिया से गुजरती है tropic of Capricorn, tropic of Cancer. तो एशिया से गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री, सा-, साढ़े तेईस डिग्री हाफ नॉर्थ। ये कहाँ से गुजरती है? एशिया से गुजरती है, ठीक है। और एशिया में क्या होता है, ठीक है, एशिया के अंदर इंडिया है, चाइना है, रशिया है, ठीक है। सबसे बड़ी कंट्री जो है वो भी एशिया के अंदर है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से गुजरती है। चलिए अब हम देखते हैं कि सबसे छोटा जो कॉन्टिनेंट है वो कौन सा है। तो सबसे छोटा जो कॉन्टिनेंट है वो है हमारा ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा कॉन्टिनेंट होने के साथ साथ आप ये देखिए, ये वाले कॉन्टिनेंट आपस में जुड़े हुए हैं, यूरोप, एशिया और अफ्रीका आपस में जुड़े हैं, नॉर्थ और साउथ अमेरिका भी आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं, पर ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल एकदम अलग है, वो किसी भी और कॉन्टिनेंट से नहीं जुड़ा, इसलिए ये सबसे छोटा कॉन्टिनेंट होने के साथ साथ हम इसको कहते हैं लैंड आइलैंड कॉन्टिनेंट। हम इसको क्या कहते हैं? आइलैंड कॉन्टिनेंट, क्योंकि ये बिल्कुल अलग है, ये किसी और कॉन्टिनेंट से नहीं जुड़ा, एक एक आइलैंड की तरह है, पर आइलैंड जितना छोटा नहीं है, ये बहुत बड़ा है, इसलिए हमने इसको कॉन्टिनेंट कहा। चलिए, तो सबसे बड़ा एशिया, सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया हमने देखा। अब ऑस्ट्रेलिया से क्या गुजरती है? ऑस्ट्रेलिया से गुजरती है साढ़े तेईस डिग्री साउथ, यानी tropic of Capricorn. Tropic of Capricorn गुजरती है यहाँ से, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं कि इसके बाद जो दूसरा सबसे छोटा, दूसरा जो सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है वो है अफ्रीका। अफ्रीका दूसरा सबसे छोटा कॉन्टिनेंट तो है, लेकिन इसकी एक खास बात यह है कि आप देखिए एशिया से सिर्फ गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ऑस्ट्रेलिया से सिर्फ गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन।
अफ्रीका एक मात्र ऐसा कॉन्टिनेंट है जिससे tropic of Capri Capricorn, tropic of Cancer और इक्वेटर तीनों ही गुजरती हैं। तो अफ्रीका इस मामले में सबसे खास कॉन्टिनेंट है जिससे तीनों ही हमारी जो आ, क्या कहते हैं लैटिट्यूड्स हैं, इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स, अक्षांश रेखाएं, वो गुजरती हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट से। और इसके अंदर और इम्पॉर्टेंट जो बात है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सबसे बड़ा सबसे बड़ा रेगिस्तान यानी सहारा रेगिस्तान अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ही पाया जाता है। ठीक है, ये हमने खास बात समझी। और सबसे लंबी रिवर भी कहाँ है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट यानी नाइल रिवर, नील नदी जो है सबसे लंबी रिवर है, वो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ही पाई जाती है। चलिए अब उसके बाद हम बात करते हैं जो तीसरा सबसे बड़ा अगर हमारा जो कॉन्टिनेंट है, इसके बाद हमारा जो है वो है यूरोप। ठीक है, सॉरी थर्ड लार्जेस्ट है हमारा नॉर्थ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका जो हमारा थर्ड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है वो पड़ता है कहाँ पर? अर्थ के नॉर्थ हेमिस्फीयर में। अब वही पिछले चैप्टर की एप्लीकेशन हम रिवाइज करेंगे। नॉर्थ हेमिस्फीयर क्या होता है? इक्वेटर यानी जीरो डिग्री लैटिट्यूड से ऊपर के अर्थ के हिस्से को कहते हैं नॉर्थ हेमिस्फीयर, नीचे वाले को कहेंगे साउथ हेमिस्फीयर। तो नॉर्थ हेमिस्फीयर में क्या क्या पड़ता है? देखो एशिया पूरा नॉर्थ हेमिस्फीयर में पड़ता है। देखिए इक्वेटर के ऊपर है पूरा एशिया, तो एशिया पड़ेगा नॉर्थ हेमिस्फीयर में। ठीक है, नॉर्थ अमेरिका भी पूरा पड़ेगा नॉर्थ हेमिस्फीयर में। और ऑस्ट्रेलिया जो अफ्रीका है, अफ्रीका देखिए नॉर्थ हेमिस्फीयर में भी है और साउथ हेमिस्फीयर में भी है। क्यों? क्योंकि ये इक्वेटर के ऊपर भी एग्जिस्ट करता है और नीचे भी का एरिया भी कवर करता है। तो अफ्रीका जो है वो नॉर्थ और साउथ दोनों हेमिस्फीयर में है, एशिया सिर्फ नॉर्थ हेमिस्फीयर में है, नॉर्थ अमेरिका नॉर्थ हेमिस्फीयर में है। और नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, जो नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, इसके इसमें खास बात जो है वो इम्पोर्टेंट ये है कि नॉर्थ अमेरिका की यहाँ पर एक ये जो पतला सा आप पार्ट देख रहे हैं, ज़मीन का टुकड़ा, ये ज़मीन का एक पतला सा टुकड़ा है, एक नैरो स्ट्रिप है ज़मीन की, लैंड मास की, जिसके दोनों साइड ओशंस हैं। अब ज़मीन का जो टुकड़ा जिसके दोनों साइड ओशन हो, दोनों साइड वाटर बॉडी हो, ठीक है, ओशन हो, और बीच में पतला सा ज़मीन का टुकड़ा हो, इसको हम कहते हैं इस्थेमस, इस्थमस। तो यहाँ पर जो ये नैरो लैंड मास है, यानी ज़मीन का बहुत पतला जो टुकड़ा है, इसको हम कहेंगे इस्थमस, और इसका नाम है पनामा इस्थमस। ठीक है दोस्तों, इस लैंड मास का जो नाम है वो है पनामा इस्थमस। अब आप मुझे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का यहाँ पर जवाब दीजिए कि पनामा जो इस्थमस है, पनामा इस्थमस के यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, चलिए मैं ही आपको ये बता देता हूँ, पनामा इस्थमस जो इतना ये इस्तमस है, ज़मीन का टुकड़ा। अब आप देखिए यहाँ से कोई भी शिप अगर आएगा तो उसको अटलांटिक ओशन से पैसिफिक ओशन में जाने के लिए पूरा यूं घूम कर आना पड़ेगा। अब रास्ता बहुत लंबा हो जाएगा, टाइम बहुत लगेगा, पैसा बहुत खर्च होएगा अगर ट्रेड या व्यापार होगा। तो इसीलिए क्या किया गया था, यहाँ पर एक इसको काट कर इसके आर पार जाती हुई एक नहर बना दी, यानी कैनाल बना दी थी। यहाँ से इसकी कैनाल बनने के बाद ट्रेड बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हुआ, बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, टाइम बहुत, टाइम की बहुत कटौती हुई और इससे ट्रेड व्यापार करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो गई। और इसको हम कहते हैं पनामा कैनाल। तो पनामा इस्तमस में है पनामा कैनाल। ये एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ जो बुक में नहीं है। आप मुझे ये बताइए कि ऐसी ही एक इंपॉर्टेंट कैनाल है जिसने पूरी हिस्ट्री को चेंज कर दिया, इंडिया की हिस्ट्री को ही नहीं पूरे देश की हिस्ट्री को चेंज, पूरे वर्ल्ड की हिस्ट्री को चेंज कर दिया, और उसने ट्रेड में और टाइम की कटौती में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। पनामा कैनाल के बाद वो कौन सी इंपॉर्टेंट कैनाल है जिसने टाइम कम करा और डिस्टेंस को कम करा? आप मुझे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर दीजिए। चलिए ठीक है, तो नॉर्थ अमेरिका को पढ़ते वक्त पढ़ा हमने पनामा कैनाल, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम साउथ अमेरिका को। तो साउथ अमेरिका को पढ़ते हैं तो साउथ अमेरिका को ठीक है ना, नाम से ही पता चल रहा है किसमें है ये, ये हमारा नॉर्थ साउथ हेमिस्फीयर में है, जीरो डिग्री लैटिट्यूड के नीचे है, इक्वेटर के नीचे है। ठीक है दोस्तों, तो साउथ अमेरिका में जो खास बात है वो ये है कि इसके अंदर दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है। ये देखिए कितनी लंबी माउंटेन रेंज है, कितनी लंबी, बिल्कुल एक कॉन्टिनेंट के एक सिरे से दूसरे सिरे तक जा रही है लगभग। और इस माउंटेन रेंज का नाम है एंडीज पर्वत श्रृंखला, एंडीज माउंटेन रेंज। आप नाम याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज है ये एंडीज पर्वत श्रृंखला। तो इसके बाद अब हम चलते हैं यूरोप की तरफ। यूरोप कॉन्टिनेंट की तरफ जब हम चलते हैं तो हम देखते हैं यूरोप कॉन्टिनेंट दरअसल एशिया कॉन्टिनेंट से ही जुड़ा हुआ है। तो इसके अंदर एशिया कॉन्टिनेंट से ही यूरोप कॉन्टिनेंट जुड़ा हुआ है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखने की ये है, ये है एक Ural mountain रे, mountain range, Ural mountain range, ठीक है। उरल माउंटेन रेंज क्या करती है, ये जो एशिया है और यूरोप है इन दोनों को डिवाइड करती है अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में। तो ठीक है दोस्तों, आपको ये बात समझ आई कि उरल माउंटेन रेंज किसको डिवाइड करती है, यूरोप और एशिया कॉन्टिनेंट को डिवाइड करती है। चलिए यहाँ पर मैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में, मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा कमेंट बॉक्स में, जो एक का आंसर मैं कर देता हूं। जो उरल माउंटेन रेंज है ये दरअसल है ये रशिया में है, ठीक है। तो रशिया का कुछ भाग देखिए, रशिया जो है यहाँ तक फैला हुआ है और आगे यहाँ तक रशिया आता है। तो अब आप देखिए रशिया वो कंट्री है जो यूरोप में भी पड़ती है और एशिया में भी पड़ती है। अब जैसे इंडिया है, इंडिया कहाँ पर है? अगर हम बोले इंडिया कहाँ पर है, कहाँ पर पड़ती है इंडिया, लोकेशन क्या है, तो आप कहेंगे कि एशिया कॉन्टिनेंट में इंडिया की लोकेशन है, ठीक है। लेकिन रशिया की अगर बात की जाए तो रशिया एशिया में भी पड़ता है और यूरोप में भी पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर इसकी पॉलिटिकल बाउंड्री है। पॉलिटिकल बाउंड्री चौथे चैप्टर मैप में हमने पढ़ा। तो रशिया एशिया और यूरोप दोनों में पड़ता है। उसी तरह से वो कौन सा देश है आप मुझे बताइए जो अफ्रीका और एशिया दोनों में पड़ता है, ठीक है दोस्तों। एशिया और अफ्रीका में, एशिया प्लस अफ्रीका में वो मुझे बताइए कौन सा देश है कमेंट बॉक्स में जो दोनों में पड़ता है। और दूसरा कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए वो कौन सा देश है यहाँ पर जो आप देखिए, चलिए छोड़िए, एक ही आप बताइए मुझे ये वाला सॉल्यूशन, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए, एशिया और अफ्रीका में कौन सा देश है जो पड़ता है, ठीक है। आप अंदाज़ा लगा देते हैं लोकेशन का, मैं हिंट देता हूँ, कहीं यहाँ पर ही होगा वो, ठीक है, कहीं यहाँ पर होगा वो देश जो एशिया और अफ्रीका में पड़ता है, बताइए कमेंट बॉक्स में। चलिए, तो हमने एक एक करके कॉन्टिनेंट पढ़े, यूरोप हमने पढ़ लिया। यूरोप की हमने एक, यूरोप की अगर देखें कोई खास बात अगर यूरोप की है तो ये कि यूरोप से गुजरता है Arctic circle. Arctic circle Europe से पास होता है। अब आर्कटिक सर्कल क्या होता है? दरअसल अर्थ का जो नॉर्थ और साउथ पोल है, यानी अर्थ की जो नॉर्थ लोकेशन ये है, बिल्कुल नॉर्थ, यहाँ पर नॉर्थ पोल है और यहाँ पर है साउथ पोल। तो साउथ पोल पर पे तो साउथ पोल पर है एंटार्क्टिका कॉन्टिनेंट। नॉर्थ पोल पर क्या है, जमीन का कोई खास एक बड़ा हिस्सा नहीं है, वहां पर नॉर्थ पोल जो है वो आर्कटिक सर्कल से मिलकर बना है। आर्कटिक सर्कल वो एरिया है जिसके अंदर टेम्परेचर बहुत ही कम रहता है, जैसे साउथ पोल एंटार्क्टिका में रहता है। तो आर्कटिक सर्कल जो है वो होकर गुजरता है। ये देखिए लोकेशन आर्कटिक सर्कल कनाडा, यानी ये देखिए नॉर्थ अमेरिका, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट से गुजर रहा है आर्कटिक आर्कटिक सर्कल। अब यहाँ से होता हुआ जा रहा है। अब ये देखिए ये आ गया यूरोप, तो यूरोप से होके गुजर रहा है आर्कटिक सर्कल और रशिया से भी होकर आर्कटिक सर्कल गुजरता है। इस आर्कटिक सर्कल के अंदर टेम्परेचर बहुत कम रहता है और ये अब आर्कटिक सर्कल को ट्रेड के ट्रेड के लिए यूज़ करने की जो है वो योजना बनाई जा रही है रशिया और चाइना के द्वारा। आप उसको करंट अफेयर में पढ़ सकते हैं। फिलहाल हम ये जानेंगे कि आर्कटिक सर्कल कहाँ पर है, ये आप उस पिक्चर की मदद से समझ सकते हैं, यानी कि नॉर्थ पोल पर होगा आर्कटिक सर्कल। चलिए अब हम पढ़ते हैं एंटार्क्टिका। तो एंटार्क्टिका कहाँ है? ठीक है, एंटार्क्टिका हमने देख लिया अर्थ की बिल्कुल एकदम साउथ लोकेशन पे है, जहां पर साउथ पोल उसके सेंटर में रहता है। साउथ पोल जो है बिल्कुल अर्थ के एंटार्क्टिका के बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर है साउथ पोल, ठीक है, जैसे यहाँ पर है नॉर्थ पोल इस सेंटर में। चलिए, और ये बहुत बड़ा एक कॉन्टिनेंट है एंटार्क्टिका। ये इतना बड़ा है कि अगर यूरोप और ऑस्ट्रेलिया का साइज कंबाइन आप कर दें, उन दोनों का साइज मिला दें यूरोप और ऑस्ट्रेलिया का, उससे भी ये बड़ा है एंटार्क्टिका। अब एंटार्क्टिका इतना ठंडा है, इतना कम टेम्परेचर है कि वहाँ पर लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाती है इतनी आसानी से, इसलिए वहाँ पर सेटलमेंट ह्यूमंस का नहीं होता है। और जो भी वहाँ पर थोड़ा बहुत सेटलमेंट है वो वहाँ पर रिसर्च और अनुसंधान के लिए यूज़ किया जाता है, जिसके अंदर इंडिया ने भी अपने कुछ जो है रिसर्च सेंटर एस्टेब्लिश कर रखे हैं। जैसे एंटार्क्टिका में मैत्री और दक्षिण गंगोत्री जो है वो इंडिया के सेंटर हैं, रिसर्च सेंटर हैं। चलिए, एक रिसर्च सेंटर और है इंडिया का जो है भारती, वो भी एंटार्क्टिक एंटार्क्टिका कॉन्टिनेंट पर है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आर्कटिक आर्कटिक सर्कल में जो नॉर्थ पोल है वहां पर इंडिया का कौन सा रिसर्च सेंटर है जिसकी मदद से इंडिया रिसर्च करता है नॉर्थ पोल में। चलिए, तो हमने पढ़ा कॉन्टिनेंट्स, एक एक करके हमने सारे कॉन्टिनेंट्स पढ़ लिए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। एक बार कॉन्टिनेंट से आगे बढ़ने से पहले हम इंपॉर्टेंट कुछ माउंटेन रेंजेस जो मैप में दे रखी है वो हम समझ लेते हैं। जैसे एंडीज पर्वत श्रृंखला यहाँ पर है, ठीक है, एंडीज पर्वत श्रृंखला साउथ अमेरिका में है, और रॉकी माउंटेन पर्वत यहाँ पर है, एपलेशियन है इधर, और उरल है, एटलस है, और ये ड्रेकन्सबर्ग है, और ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज यहाँ पर है ऑस्ट्रेलिया में, और हिमालयाज यहाँ पर है, आप समझ सकते हैं। एक मैं आपको एक ट्रिक बताना चाहता हूँ, आप इसको कंट्रीज़ का नाम आप खुद से सर्च कर सकते हैं, आ, क्योंकि बहुत डिटेल में हो जाएगा वो चैप्टर और इस चैप्टर की डिमांड नहीं है। तो हम ये देखते हैं कि आपको एक ट्रिक मैं बताता हूँ कि कैसे आप याद कर सकते हैं कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन कौन सी कंट्री से गुजरती है, tropic of tropic of Capricorn कौन कौन सी कंट्री से गुजरती है, और इक्वेटर कौन सी कंट्री से गुजरती है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो गुजरती है वो एम से गुजरती है, मैक्सिको यहाँ पर गुजरेगी। अफ्रीका से जब गुजरेगी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तो गुजरेगी वेस्टर्न सहारा, मॉरिटानिया, और उसके बाद आप देख आप देख लीजिए western Sahara, Mauritania, Morocco, Algeria, ठीक है, उसके बाद नाइजर, लीबिया, इजिप्ट, और उसी तरह से यहाँ पर कुछ कंट्री जैसे Saudi Arabia, UK, you sorry UAE, Saudi Arabia, Dubai, UAE और Oman, India, Bangladesh, Myanmar, China और थाईलैंड, तो सॉरी ताइवान, चाइना और ताइवान, यहाँ से गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। उसी तरह से इक्वेटर इन कंट्रियों से गुजरती, इक्वेटर इन कंट्रीज से गुजरती है, आप इनको याद रख सकते हैं इस ट्रिक की मदद से। ट्रिक मैं बता देता हूँ, जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है एम, तो यहाँ से लेंगे मैक्सिको। उसके बाद आप याद रख सकते हैं डब्ल्यू एम मानले, आप इसको पढ़ लें डब्ल्यू एम मानले। यहाँ से कंट्रीज के नाम आप मैच कर लीजिएगा जैसे मैंने आपको बताया उसी सीक्वेंस में।
उसके बाद यहाँ से जब एशिया से जब गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, तो वो गुजरती है सुओ आईबीएम सीटी। किससे? सुओ आईबीएम सीटी, ठीक है। उसी तरह से जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन गुजरती है वो गुजरती है कैप बी, चिले, यहाँ से आपको हो गया चिले, अर्जेंटीना, पराग्वे और ब्राज़ील, ठीक है। उसकी तरह से यहाँ पर आप कंट्रीज के नाम मैच कर लीजिए, एन बी एस, एम एम और ये ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। यहाँ से आप कर सकते हैं जी सी डक्स और सॉरी ई सी बी और जी सी डक्स। तो ये आपको बताएगी इक्वेटर किन देश से गुजरती है, कैप्रिको-, कैप्रिकॉन किस देश से गुजरती है और कैंसर किस देश से गुजरती है। चलिए ये ट्रिक आप याद रख सकते हैं। अब चलते हैं आगे की जो दूसरा क-, एक कंपोनेंट यानी अभी कंप्लीट हुआ है हमारा लिथोस्फीयर, जो सबसे बड़ा हम मेजर कंपोनेंट हमने डिटेल में पढ़ा लिथोस्फीयर, अर्थ का लाइफ जिस पे पॉसिबल है, उस पे हमने सात कॉन्टिनेंट्स पढ़े जिसमें हमने लोकेशन देखी कॉन्टिनेंट्स की और मेजर फीचर्स कौन सी वहाँ पे, अगर कोई लंबी पर्वत श्रृंखला है तो वो समझी, अगर कोई लंबी सबसे नदी बहती है वो समझी, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं आगे। देखिए एक इंपॉर्टेंट बात आगे बढ़ने से पहले ये देख लीजिए कि अमेज़न रिवर है जो सबसे बड़ी रिवर है और जो नाइल रिवर है यहाँ पर गुजरती है नाइल रिवर, वो सबसे लंबी रिवर है। तो जो सबसे लंबी रिवर है वो नाइल रिवर अफ्रीका से गुजरती है। जो सबसे बड़ी रिवर लार्जेस्ट रिवर है वो है अमेज़न रिवर, अमेजन रिवर, वो गुजरती है साउथ अमेरिका से। अब सबसे लंबी तो समझ आता है, सबसे बड़ी का मतलब क्या है? सबसे बड़ी का यहाँ मतलब है वाटर के वॉल्यूम की यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। सबसे दूरी तक तो ये बहती है, नाइल रिवर सबसे दूरी तक बहती है, लेकिन जो अमेज़न रिवर है इसके अंदर सबसे ज़्यादा पानी होता है, तो इसलिए इसको सबसे लार्जेस्ट रिवर कहा जाता है। तो आप डिफरेंस समझ सकते हैं। जब भी क्वेश्चन आएगा लार्जेस्ट रिवर का और लॉन्गेस्ट रिवर का तो कंफ्यूज नहीं होना है। लॉन्गेस्ट रिवर है नाइल रिवर, लार्जेस्ट रिवर है अमेज़न रिवर, यानी कि वाटर का वॉल्यूम, वाटर की कैपेसिटी सबसे ज़्यादा कैरी करने की किसमें है, अमेज़न रिवर में। चलिए अब दूसरे कंपोनेंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हाइड्रोस्फीयर। देखिए लिथोस्फीयर हमने पढ़ लिया यहाँ पर, है ना, लिथोस्फीयर हो गया। अब पढ़ेंगे हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर अर्थ का वो कंपोनेंट है जहां पर वाटर प्रेजेंट होता है सारी फॉर्म्स में, अपनी जितनी भी फॉर्म्स में वाटर प्रेजेंट होता है उसको कहते हैं हम हाइड्रोस्फीयर, ठीक है। तो ब्लू प्लैनेट है अर्थ, हम जानते हैं, पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, पानी की प्रेजेंस की वजह से ब्लू प्लैनेट है। अर्थ पर 71% जो पार्ट है वो कवर है ओशन से, इसलिए उसको ब्लू प्लैनेट कहते हैं। स्पेस से देखेंगे ब्लू दिखेगा। चलिए हर फॉर्म में जो वाटर है उसको हम कहते हैं हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर में कौन कौन सा काउंट होगा? Water in river, water in lakes, water in ocean और water even in water in vapour. भाप की फॉर्म में भी या फिर इसके अलावा और किसी ओस की फॉर्म में भी अगर पानी है तो वो हाइड्रोस्फीयर में ही काउंट होगा अर्थ के, ठीक है। अब हाइड्रोस्फीयर भी एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है अर्थ का, क्यों? क्योंकि बिना पानी के तो जीवन पॉसिबल ही नहीं है। मार्स पर हम क्या कर रहे हैं, मार्स और चांद पर हम पानी खोजने की ही कोशिश कर, कर रहे हैं ताकि लाइफ का हम वहां पर कुछ अंदाज़ा लगा सकें। चलिए, तो हाइड्रोस्फीयर में वैसे तो ओशंस भी हैं, लेक्स भी हैं, वेपर है, रिवर है, ये सब भी पढ़ने का है, लेकिन हम पढ़ेंगे ओशन। बाकी चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे जैसे जैसे क्लासेस बढ़ती जाएंगी, सेवन्थ एट्थ नाइन्थ टेंथ, हम आगे चीज़ों को पढ़ेंगे। तो ओशन हम अगर पढ़ें इसके अंदर हाइड्रोस्फीयर में, क्योंकि अर्थ का सबसे मेजर पार्ट ओशन कवर करते हैं, इसलिए हम ओशन को सबसे पहले पढ़ेंगे। ओशन के अंदर मूवमेंट कौन कौन सी होती है? ओशन के अंदर होती है वेव्स की फॉर्म में मूवमेंट होती है, टाइड्स की फॉर्म में होती है, करंट की फॉर्म में होती है। दोस्तों अब इस बुक में ये तीन मूवमेंट एक्सप्लेन नहीं कर रखा है, तो मैं आपको ऊपर ऊपर से एक बता देता हूं ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए और कोई कंफ्यूजन ना हो। वेव्स दरअसल आप समझ सकते हैं जो समुद्र में लहरें उठती हैं उसी की मदद से समुद्र का पानी एक जगह से दूसरी जगह जाता है, तो वो वेव एक मोशन है, उसके अंदर ओशन के अंदर जो मूवमेंट होती है, ठीक है। टाइड्स क्या होते हैं? टाइड्स दरअसल अगर हिंदी में बोले तो उसे ज्वार भाटा कहते हैं, ज्वार कहते हैं। टाइड्स जब आप देखते हैं कि ये अगर समझिए ये एक तट है या फिर कोस्ट लाइन है, इस कोस्ट लाइन पे आप देखेंगे पानी कभी-कभी यहाँ पर होता है या पानी फिर थोड़ा थोड़ी देर बाद इस लेवल पे पहुंच जाएगा। तो आप देखेंगे कि कभी आप कोस्ट पर खड़े हैं तो कभी तो अगर आपके पैर हैं तो कभी तो पानी आपके यहाँ पर आ रहा होगा इस लेवल पर, कभी आपके घुटनों तक पानी आ जाएगा। तो ये एक मूवमेंट जो वाटर की होती है, वर्टिकल मूवमेंट होती है, जिससे वाटर का लेवल चेंज होता है दिन में, कभी रात और रात को अलग लेवल होगा, शाम को अलग लेवल होगा। तो उस वो मूवमेंट वाटर की जो होती है वो टाइड की, टाइड्स उसको हम बोलते हैं, टाइड्स की वजह से होती है। टाइड्स की वजह से क्या होता है, पानी का जो, पानी की जो ऊंचाई है, यानी पानी, पानी की जो वर्टिकल मूवमेंट है वो होती है टाइड की वजह से, वो चेंज होती रहती है। अब ये क्यों होती है इसका मैं आपको आंसर बता दूं, ये होती है ग्रेविटेशन जो पुल है, ग्रेविटेशन पुल जो होता है मून का, उसकी वजह से ये वाटर की वर्टिकल मूवमेंट होती है। अब ये कैसे होता है दोस्तों, ये हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे डिटेल में। फिलहाल आप ये समझ लीजिए हॉरिजॉन्टल मूवमेंट तो वेव्स की वजह से होती है, ठीक है। वर्टिकल मूवमेंट वाटर की है वो है ग्रेविटेशन पुल जो मून का होता है उससे टाइड्स बनते हैं, यानी समुद्र की ऊंचाई उससे ऊपर नीचे होती है। चलिए अब देखते हैं तीसरी जो मूवमेंट है वो है ओशन करंट। अब ओशन करंट क्या होते हैं, ये भी दरअसल हॉरिजॉन्टल मूवमेंट की तरह ही होते हैं। इसके अंदर क्या होता है, पानी की आप ये मान लीजिए समुद्र के नीचे या समुद्र के सरफेस पे दोनों जगह पर, अगर ये समुद्र है तो समुद्र के ये सरफेस है यहाँ पर भी और समुद्र की गहराई में भी, जो ओशन का करंट, एक करंट यानी धारा बहेगी पानी की जो ट्रैवल करेगी एक जगह से दूसरी जगह। अब ये धारा फास्ट भी हो सकती है और बहुत स्लो भी हो सकती है।
इनके जो मेजर कारण है, जो मुख्य कारण है पानी की धारा के, ओशन करंट्स के बहने के, वो मुख्य तौर पे हवा ही होती है सरफेस पे। और अगर सब समुद्र के नीचे देखा जाए तो वो आ, उसमें आ, कितनी सैलिनिटी और टेम्परेचर जो है उससे डिपेंड करता है, वो हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे। फिलहाल आप ये समझिए कि मूवमेंट तीन तरह की होती है, हमने समझ लिया। चलिए अब हम पढ़ते हैं कि ओशंस जो हैं वो कितने टाइप के होते हैं, कितने मेजर ओशंस हैं अर्थ पर। अर्थ पर जो मेजर ओशंस हैं वो चार हैं, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean और आर्कटिक ओशन। ठीक है, लोकेशन देख लेते हैं। ये रहा पैसिफिक ओशन, ठीक है, ये रहा अटलांटिक ओशन। ठीक है, अब देखिए अर्थ गोल है, अर्थ गोल मतलब स्फेरिकल है, जियोइड है, जियोइड तो जो एरिया आपको यहाँ दिख रहा है ये एरिया कनेक्टेड है यहाँ से, तो मैप तो हम एक ही साइड का फ्लैट सरफेस दिखा रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये एरिया कनेक्टेड है, पैसिफिक ओशन यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो ये रहा पैसिफिक ओशन, ये रहा अटलांटिक ओशन, ये रहा इंडियन ओशन, ठीक है, और इसके बाद उसके बाद कौन सा रहा, ये रहा आर्कटिक ओशन। चलिए चार ओशन हमने देखे। पैसिफिक ओशन में अगर इक्वेटर के ऊपर है तो बोलेंगे नॉर्थ पैसिफिक, इक्वेटर के नीचे वाले को बोलेंगे साउथ पैसिफिक ओशन। उसी तरह से अटलांटिक में क्या बोलेंगे, नॉर्थ अटलांटिक और साउथ अटलांटिक, ठीक है। इंडियन ओशन यहाँ पर ये रहा इसकी पोजीशन, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इंडियन ओशन भी आप देखिए दोनों पोजीशन में है, इक्वेटर के ऊपर नीचे दोनों एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और जो आर्कटिक ओशन है वो सिर्फ नॉर्थ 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 हेमिस्फीयर में ही एग्जिस्ट करता है। चलिए अब देखते हैं कि इनकी शेप कैसी है, इनके इंपॉर्टेंट फीचर्स देखेंगे तो आप देख सकते हैं लोकेशन हमने देखी, लोकेशन से समझ आता है कि नॉर्थ और साउथ अमेरिका में बाउंड्री लगती है पैसिफिक ओशन की। दूसरी ओर पैसिफिक ओशन की बाउंड्रीज यहाँ देखिए रशिया, चाइना, यानी एफ यानी कि एशिया से भी लगती है। तो पैसिफिक ओशन के चारों तरफ कौन कौन है, एशिया है, America, North America, South America और ऑस्ट्रेलिया। ये लोकेशन हम देखते हैं पैसिफिक की, ये रहा पैसिफिक ओशन, इसकी लोकेशन देखिए ऑस्ट्रेलिया यहाँ लगता है, यहाँ एशिया लगता है, यहाँ नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका। अब ये आपको कैसी दिख रही है शेप, एक गोलाकार शेप दिख रही है, ठीक है, कैसी शेप है, सर्कुलर शेप हमें यहाँ पर किसकी नजर आ रही है, पैसिफिक ओशन की, ठीक है। चलिए जी, पैसिफिक ओशन की कैसी शेप है, सर्कुलर शेप है, ठीक है दोस्तों। तो अब उसके बाद अगर हम आगे चलें तो हम देखते हैं इंडियन ओशन, ठीक है, इंडियन ओशन ये रहा। इंडियन ओशन जो है इसकी शेप कैसी है, इसकी शेप आप देखिए ऑलमोस्ट एक ट्रायंगल ट्रायंगुलर सी इसकी शेप है। चलिए उसके बाद हम देखते हैं कि अटलांटिक ओशन, अटलांटिक ओशन की शेप कैसी है, इसकी शेप ऐसी एस शेप में है। तो ओशन की शेप हमें समझ आ गई, कभी भी पेपर में क्वेश्चन आएगा तो याद रखें कि सर्कुलर शेप है पैसिफिक की, एस शेप है अटलांटिक की, ट्रायंगुलर है इंडियन ओशन की। उसके बाद यहाँ पर देखिए आप, ये रहा एक तरह से आर्कटिक ओशन, आर्कटिक सर्कल में ही पड़ता है यहाँ पर आर्कटिक ओशन।
ठीक है दोस्तों, अटलांटिक ओशन, आर्कटिक ओशन जो है ये रहा विद इन आर्कटिक सर्कल, यहाँ पे हमने पढ़ा, ठीक है। और उसके बाद हमने पढ़ा ये आर्कटिक जो ओशन है ये पैसिफिक से कनेक्टेड है। कैसे? आर्कटिक ओशन जो है पैसिफिक से कनेक्टेड है, ये देखिए ये आर्कटिक ओशन की ऊपर से आपको फोटो नजर आ रही है, ठीक है, ये आर्कटिक ओशन की ऊपर से ली गई फोटो है। अब जो पैसिफिक ओशन है वो कहाँ पर है, देखिए ये रहा कनाडा, ठीक है, रशिया, यहाँ पर ऊपर की तरफ होगा पैसिफिक। चलिए दिखाते हैं, मैप से समझते हैं। ये रहा आर्कटिक, यहाँ पर आर्कटिक ओशन होगा ऊपर, ठीक है, आर्कटिक ओशन यहाँ ऊपर होगा। अब उसके बाद हम अगर देखें तो पैसिफिक से आर्कटिक मिलता है, यहाँ पर फोटो में नहीं दिख पा रहा है, लेकिन आप देखिए यहाँ कहीं मिल रहा होगा आर्कटिक से पैसिफिक, इधर कहीं मिल रहा होगा। अब वो लोकेशन कौन सी है वो देख लेते हैं, आइए देखिए, ठीक है, चलिए तो वो लोकेशन है यहाँ पर आप देखिए इधर ऊपर की तरफ ये एशिया और नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पर ऊपर इसके आर्कटिक, ठीक है। आर्कटिक और पैसिफिक जो मिलता है उसको बोलते हैं, जहां से मिलता है उसे बोलते हैं बेरिंग स्ट्रेट। क्या बोलते हैं? बेरिंग स्ट्रेट, ठीक है दोस्तों। बेरिंग स्ट्रेट क्या होता है, ये रहा बेरिंग स्ट्रेट। अब ये बेरिंग स्ट्रेट क्या होता है, स्ट्रेट दरअसल जैसे हमने इस्थमस पढ़ा था, हमने पढ़ा इस्थमस क्या होता है, एक नैरो स्ट्रिप ऑफ लैंड होता है। जैसे इस्थमस में जमीन का एक पतला टुकड़ा होता है, दोनों तरफ क्या होता है, वाटर होता है, इसे बोलते हैं इस्थमस, इस्थमस, ठीक है। उसी तरह से स्ट्रेट में क्या होता है, दोनों तरफ क्या होता है, लैंड होती है, दोनों तरफ लैंड होती है और बीच में एक छोटा सा, छोटा सा एरिया होता है जिसमें पानी होता है, उसको हम कहते हैं स्ट्रेट। तो स्ट्रेट और इस्थमस एक साथ आप याद रख सकते हैं। जहां पर दोनों तरफ पानी होगा, बीच में थोड़ी सी जमीन होगी, उसको बोलेंगे हम इस्थमस, ठीक है। जैसे पनामा इस्थमस पड़ा। स्ट्रेट क्या होगा, दोनों तरफ जमीन होगी, बीच में थोड़ा सा पानी होगा, उसको बोलेंगे हम स्ट्रेट, ठीक है। उसका इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है बेरिंग स्ट्रेट, जो कि आर्कटिक और पैसिफिक ओशन को कवर करता है, कनेक्ट करता है। देखिए यहाँ कहीं बेरिंग स्ट्रेट पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए ये रहा, यहाँ पर देखें आप बेरिंग स्ट्रेट की लोकेशन, ये रहा बेरिंग स्ट्रेट, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम आगे, चलिए ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा ओशन हो गया, ठीक है, हाइड्रोस्फीयर हमारा हो गया ओशन के अंदर, ठीक है। हमारा लिथोस, देखिए हमारा लिथोस्फीयर हो गया, हमारा हाइड्रोस्फीयर हो गया। अब पढ़ते हैं एटमॉस्फेयर, यानी कि तीसरा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट लिथोस्फीयर हाइड्रोस्फीयर के बाद एटमॉस्फेयर, तीसरा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा, बायोस्फीयर का, जिसकी वजह से लाइफ पॉसिबल होती है। ठीक है, तो एटमॉस्फेयर क्या है? अर्थ के चारों तरफ गैसेस का एक भंडार है, यानी अर्थ के चारों तरफ देखा जाए तो ब्लैंकेट ऑफ एयर है, जिसकी वजह से, ब्लैंकेट ऑफ एयर की वजह से एक वातावरण जिसको हम कहते हैं वो बनता है, उसको हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। ठीक है दोस्तों, अब ये जो एटमॉस्फेयर है, अब ये शब्द कहाँ से आता है? ये शब्द आता है इस शब्द एटमॉस मीन्स वेपर। तो पहले के ज़माने में वेपर को ध्यान में रखते हुए एटमॉस शब्द से एटमॉस्फेयर निकाला, लेकिन हम जानते हैं एटमॉस्फेयर में वेपर के अलावा और भी बहुत सारी गैसेज होती हैं। तो एयर जो मिक्सचर ऑफ गैसेज होता है वो अर्थ को चारों तरफ से कवर करके रखता है, जिसको हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। ठीक है, अब एटमॉस्फेयर क्या काम करता है? एटमॉस्फेयर हमें दरअसल एक तो हमें एटमॉस्फेयर में हम जानते हैं कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और, और भी बहुत तरह की गैसेज होती हैं, लेकिन सबसे भारी मात्रा में होती है नाइट्रोजन 78% और 21% होती है ऑक्सीजन। हम सब जानते हैं ऑक्सीजन बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ के लिए, सांस लेने के लिए, रेस्पिरेशन के लिए। उसी तरह से नाइट्रोजन इंपॉर्टेंट है बाकी लाइफ प्रोसेसेस के लिए। जैसे हम जानते हैं ज़मीन में अगर नाइट्रोजन की कमी हो जाए तो खेती नहीं हो पाती है। नाइट्रोजन दरअसल दोस्तों हमारी कोशिकाओं में, हमारे सेल्स में, हमारे प्रोटीन स्ट्रक्चर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो नाइट्रोजन जो है वो हमें एटमॉस्फेयर से ही मिलता है। तो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होना, क्योंकि वही नाइट्रोजन पौधों से, पौधों द्वारा ज़मीन में जाता है और वही नाइट्रोजन हमारे सब्जियों द्वारा भी हमारे शरीर में जाता है और हमारी बॉडी में भी प्रोटीन्स की फॉर्म में नाइट्रोजन होता है। तो नाइट्रोजन एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। एटमॉस्फेयर में भी जैसे पेड़ पौधे फिक्स करते हैं नाइट्रोजन, खेती करने में बहुत सहायक होता है, तो हमारी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है नाइट्रोजन। ऑक्सीजन हम जानते हैं क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सांस लेने में मदद करता है। उसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड वैसे तो काफ़ी कम मात्रा में है, आप देखिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही मिलके इतना ज़्यादा नाइन्टी नाइन परसेंट के करीब बना देते हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड जो कि बहुत कम मात्रा में है फिर भी वो लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो कैसे? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या करती है, हीट को ट्रैप करती है। मतलब कार्बन डाइऑक्साइड जो ऊष्मा है उसको अपने अंदर सोख लेती है। अब इससे होता क्या है, इससे ये होता है कि अर्थ के चारों तरफ जो एक गैस के लेयर बनी है वातावरण, जब सूरज की रोशनी यहाँ पर आती है अर्थ के पास, तो अर्थ के पास सूरज की रोशनी आती है तो अर्थ गर्म हो जाती है, अर्थ गर्म हो जाती है। अब ये अर्थ क्या करती है, हीट रिलीज करती है। यही अर्थ गर्म होने के बाद हीट रिलीज करती है और कार्बन डाइऑक्साइड जो यहाँ पर प्रेजेंट है सी ओ टू, ये इस वाली हीट को अपने अंदर रोक लेती है। यानी अर्थ के पास जब हीट आती है तो कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड उस हीट को बाहर जाने से रोक लेती है। इससे क्या होता है, इससे अर्थ पे जो टेम्परेचर है वो जीवन के लायक रह पाता है, रहने लायक रह पाता है, जीवन योग्य रह पाता है।
अगर कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसें ना हो, हमारा एटमॉस्फेयर ना हो, तो अर्थ जितनी आसानी से गर्म होगी उतनी ही आसानी से हीट लूज कर देगी। आपने देखा होगा जितने भी बाकी प्लैनेट्स हैं उनके ऊपर या तो एटमॉस्फेयर नहीं होता या फिर बहुत ही पतला एटमॉस्फेयर होता है। जैसे मार्स है, मार्स का एटमॉस्फेयर इतना ज़्यादा पतला है, इतनी कम गैसेज हैं कि वो इसके ऊपर हीट को ट्रैप नहीं कर पाता है। तो गर्मी यानी अगर टेम्परेचर नहीं ट्रैप कर पाएगा तो बहुत ज़्यादा, अगर माइनस पचास डिग्री टेम्परेचर टेम्परेचर हो जाए, माइनस सौ डिग्री टेम्परेचर हो जाए, तो वहाँ पर लाइफ पॉसिबल नहीं है। तो कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर क्या काम करता है? एटमॉस्फेयर पहली बात तो हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन देता है, लाइफ प्रोसेस के लिए नाइट्रोजन देता है और टेम्परेचर देता है अर्थ को रहने लायक बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, यानी प्लेनेट को वार्म करता है रेडिएटेड हीट को एब्जॉर्ब करके। रेडिएटेड हीट यानी अर्थ ने जो छोड़ी होती है उसको एब्जॉर्ब करके। चलिए दोस्तों, ठीक है। और दूसरी कौन सी गैस है जो एटमॉस्फेयर में होती है, आ, मतलब गैस आ, गैस के फॉर्म में होती है और हीट को बहुत एब्जॉर्ब करती है, वो है वाटर वेपर, यानी भाप की फॉर्म में जो पानी होता है एटमॉस्फेयर में, वो भी क्या करता है, वो हीट को ट्रैप करता है और अर्थ के टेम्परेचर को मेंटेन करता है, रहने लायक बनाता है। अब इस एटमॉस्फेयर को हमने कई लेयर्स में बांट रखा है। मेनली हमने इसको पांच लेयर में बांट रखा है, वो आप यहाँ देख सकते हैं, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere. तो जो ट्रोपोस्फेयर है वो सबसे अर्थ के पास वाली लेयर को हम कहते हैं ट्रोपोस्फेयर, जो सब अर्थ के सरफेस के सबसे ज़्यादा पास है। सबसे बाहर है, नाम से आप ही समझ चुके होंगे, एक्सोस्फेयर, ठीक है। तो ट्रोपोस्फेयर सबसे पास वाली, हमारे बाकी जितने भी काम होते हैं जीवन के ज़्यादातर सब ट्रोपोस्फेयर में ही हो जाते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सी गैस होती है यहाँ पर स्ट्रेटोस्फेयर में, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट खास बात स्ट्रेटोस्फेयर की ये है कि स्ट्रेटोस्फेयर में जो गैस होती है, एक जो एक कंपाउंड होता है जो वो हमें बचाता है अल्ट्रावायलेट रेज से, ठीक है। अल्ट्रावायलेट रेज से हमें बचाता है, सूरज की पराबैंगनी किरणों से हमें बचाता है। ये किरणें वरना अगर हमारी स्किन तक पहुंच जाएं तो ये त्वचा को स्किन कैंसर कर सकती हैं और भी कई तरह के डैमेज पहुंचा सकती हैं। तो स्ट्रेटोस्फेयर में एक खास तरह की गैस होती है जो कि हमें बचाती है किससे, अल्ट्रावायलेट रेज से, यूवी रेज से बचाती है। तो वो कौन सी रेज है वो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए। तो स्ट्रेटोस्फेयर के बाद आता है मीजोस्फेयर, उसके बाद आता है थर्मोस्फेयर, थर्मोस्फेयर के बाद आता है एक्सोस्फेयर। एक्सोस्फेयर आ गया, यानी एक तरह से स्पेस की ही हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर सैटेलाइट्स वगैरह होते हैं, आप समझ सकते हैं। ट्रोपोस्फेयर में जैसे बताया सारे काम होते हैं, यानी हवाई जहाज जो उड़ता है ट्रोपोस्फेयर में उड़ता है, और ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर के बीच में ट्रोपोपॉज होता है, वहाँ हवाई जहाज उड़ता है। लेकिन आप फिलहाल ये मान लीजिए कि ट्रोपोस्फेयर में ही हवाई जहाज उड़ता है, ठीक है।
इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। ये एक एक लेयर है अर्थ की, ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे हायर क्लासेस में, इलेवेंथ क्लास में जब आएंगे एक एक लेयर को डिटेल में समझेंगे। यहाँ पर चैप्टर में बहुत बड़ा हो जाएगा, बहुत डिटेल हो जाएगी, इसलिए यहाँ उसको नहीं समझ रहे, मोटी मोटी बात समझेंगे। इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपसे पूछ लिया है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, एक खास बात ये होती है, ये जो लेयर्स हैं हमने देखा है जनरली जब हम यहाँ से जाते हैं अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ तो क्या होता है, टेम्परेचर कम होने लग जाता है। तो ट्रोपोस्फेयर में जब हम होते हैं तो ऊंचाई के साथ बढ़ते बढ़ते टेम्परेचर कम होता है एटमॉस्फेयर में, तो यानी एटमॉस्फेयर में ऊपर जाएंगे तो ठंडक बढ़ती जाएगी। चलिए, एक खास बात यह है। दूसरी खास बात यह है कि जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते जाएंगे क्या होने लगेगा, जो एयर की डेंसिटी है वो कम होती जाएगी, वो डिक्रीज होती जाएगी एयर की डेंसिटी। डेंसिटी डिक्रीज होने से यहाँ पर क्या मतलब है, डेंसिटी डिक्रीज होने से यहाँ मतलब है क्योंकि अर्थ पर आप ये देखिए सबसे ज़्यादा गैस कहाँ होगी, सबसे ज़्यादा गैस मिलेगी सरफेस के आसपास। जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाएंगे गैस जो है अब खुली खुली होती जाएगी, उतनी ज़्यादा नहीं मिलेगी। यानी एक छोटे एरिया में देखें तो यहाँ पर अगर गैस के चार मॉलिक्यूल मिलेंगे तो यहाँ पर गैस के हज़ार मॉलिक्यूल मिलेंगे। तो यहाँ पर जो है एयर ज़्यादा होगी, ठीक है, तो उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी। यहाँ पर एयर जो है कम होती जाएगी, तो सरफेस पे होंगे तो एयर की डेंसिटी ज़्यादा होगी, यानी ऑक्सीजन भी उसमें ज़्यादा होगा। जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी डेंसिटी जो है कम होती जाएगी, तो एयर भी कम होती जाएगी और एयर में ऑक्सीजन भी कम होती जाएगी। तो इसीलिए हम देखते हैं कि जैसे जैसे हाइट बढ़ती है, जब पहाड़ पर चढ़ते हैं तो नीचे जो है ऑक्सीजन सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन पहाड़ के ऊपर हाइट पे जाते हैं एयर की डेंसिटी जो है वो कम हो जाती है। एयर की डेंसिटी कम हो गई तो ऑक्सीजन की डेंसिटी भी कम हो गई। इस वजह से क्या होता है, ऊपर सांस लेने में दिक्कत होती है, इसलिए क्लाइंबर्स जो है प्रॉब्लम एक्सपीरियंस करते हैं ब्रीथिंग में। ठीक है दोस्तों, टेम्परेचर हमने समझ लिया, नीचे ड्रॉप होता है। ठीक है, अब समझते हैं कि एटमॉस्फेयर में, हम समझते हैं कि एटमॉस्फेयर में देखते हैं एटमॉस्फेयर है, गैसेस हैं, तो हवाएं जो चलती हैं, विंड जो चलती है वो एटमॉस्फेयर में ही चलती है। अब ये कैसे चलती है, दरअसल क्या होता है, अर्थ पर आप मान लीजिए अर्थ का सरफेस है, तो कुछ एरिया पे अब गैसेस हैं, भाई जहां पर भी बात हो जाए गैसेस की, ठीक है, जहां पर एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर है तो बात होगी गैसेस की। अब गैसेस की बात होगी तो बात होगी प्रेशर की। तो क्या होता है, कहीं कहीं पर तो अर्थ पर गैसेस का जो प्रेशर है वो ज़्यादा होता है, ठीक है, कहीं कहीं पर अर्थ का जो, अर्थ पर गैस का प्रेशर है वो कहीं पे ज़्यादा होता है, कहीं कहीं पर अर्थ पर गैस का प्रेशर कम होता है। अब जहाँ पर गैस का प्रेशर ज़्यादा है, मान लीजिए यहाँ पर गैस का प्रेशर ज़्यादा है, यहाँ पर गैस का प्रेशर कम है। मान लीजिए कि ये है एशिया, यहाँ पर है सूरज, बहुत ज़्यादा हीट होने की वजह से जो गैस है वो उड़ गई, तो यहाँ पर गैस उड़ गई तो गैस के गैस कम हो गई, गैस कम हो गई तो इसका गैस का प्रेशर भी कम हो जाएगा, गैस का प्रेशर कम हो गया, ठीक है, सूरज यहाँ पर है। अब मान लीजिए यहाँ पर गैस का प्रेशर क्या था, एयर का प्रेशर गैस का, एयर एक गैस है, ठीक है। एयर का प्रेशर यहाँ पर ज़्यादा था, ज़्यादा का मतलब देखिए सूरज की हीट से यहाँ पर गैस उड़ गई तो गैस कम हो गई, डेंसिटी कम हो गई, डेंसिटी कम हो गई तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर अब एयर उतनी नहीं बची तो प्रेशर भी कम हो गया। यहाँ पर एयर थोड़ी ज़्यादा है तो प्रेशर ज़्यादा है। अब जहाँ पर ज़्यादा एयर है वहाँ से एयर चालू करेगी ट्रेवल करना, कहाँ पर, जहाँ पर कम एयर है। तो हाई प्रेशर से ज़्यादा एयर वाले एरिए से लो प्रेशर में एयर ट्रेवल करेगी, ठीक है। हाई प्रेशर से लो प्रेशर जाएगी, ज़्यादा एयर से कम वाले एरिया में जाएगी। तो इस वजह से जब एयर यहाँ से यहाँ जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर क्या चलेगी, विंड चलेगी, यानी हवा चलेगी। हमने क्या पढ़ा, एयर ही ट्रैवल कर रही है, high pressure to low pressure जब एयर ट्रैवल कर रही है तो इसका मतलब उससे क्या चलेगी, हवा चलेगी, क्योंकि एयर की मूवमेंट से ही हवा चलती है। तो विंड कैसे बनती है ये हमने समझ लिया एटमॉस्फेयर में, ठीक है। तो एटमॉस्फेयर में हमने क्या क्या समझा, पाँच लेयर कौन कौन सी होती हैं, उसके बाद उसकी कंपोजिशन क्या है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड हमने समझा। उसके बाद हमने समझा कि भाई डेंसिटी का इफेक्ट क्या होता है और उसी की वजह से चलती है यहाँ पर हीट, सॉरी विंड, ठीक है। हवा कैसे चलती है, डेंसिटी डिफरेंस की वजह से, प्रेशर डिफरेंस की वजह से, और डेंसिटी डिफरेंस की वजह से क्या होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है। चलिए आगे चलते हैं। अब हमने तीनों कंपोनेंट समझ लिए हैं, तो यानी इसका मतलब अब हम समझ सकते हैं कि बायोस्फीयर क्या होता है। दोस्तों दरअसल बायोस्फीयर क्या होता है, जहां पर भी लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर इस तरह से मिले कि लाइफ पॉसिबल हो, बहुत ही एक नैरो रीजन होता है। देखिए अगर इन तीनों में से एक भी चीज़ पॉसिबल एब्सेंट होगी तो वहाँ लाइफ पॉसिबल नहीं होगी। मान लीजिए चट्टान है, ठीक है, और एटमॉस्फेयर भी है, ये तो मार्स पर भी है, चट्टाने हैं मार्स पर, एटमॉस्फेयर है, थिन एटमॉस्फेयर है, बहुत पतला एटमॉस्फेयर है, लेकिन वहाँ पर पानी नहीं है, तो लाइफ मार्स पर पॉसिबल नहीं है। तो इन तीनों का होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अर्थ पर भी हम देखते हैं कई बार क्या होता है, अर्थ पर हम ऐसी जगहें देखते हैं जहाँ पर लाइफ उतनी पॉसिबल नहीं हो पाती है। जैसे एंटार्क्टिक हमने देख लिया, वहाँ पर हाइड्रोस्फीयर तो है लेकिन पानी पीने लायक उसमें नहीं है, तो वहाँ पर भी लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाती। मार्स का एग्जाम्पल सबसे अच्छा है, उसको याद रखिए यहाँ पर। तो तीनों कंपोनेंट्स का होना और उनका आपस में इंटरेक्ट करना वो बनाता है लाइफ को पॉसिबल, और उसे हम कहते हैं, उस कंपोनेंट को हम कहते हैं, उस जोन को हम कहते हैं बायोस्फीयर, ठीक है। वो कॉन्टैक्ट जोन जहाँ जहाँ पर लैंड, वाटर, एयर मिले और एक बहुत ही नैरो है। नैरो कैसे बोला मैंने दोस्तों, ध्यान रखिए, तीनों में से एक भी नहीं होगा तो लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाएगी वहां पर, ठीक है। उसके लिए मार्स का एग्जाम्पल याद रखिए। चलिए अब हम देखते हैं कि इसीलिए अर्थ क्या है, यूनिक प्लैनेट है, क्योंकि यहाँ पर लाइफ पॉसिबल है, तीनों कंपोनेंट्स एक दूसरे से मिलते हैं, इंटरैक्ट करते हैं, ठीक है। इसीलिए अर्थ पर क्या है, ऑर्गेनिजम्स मिलते पाए जाते हैं, जिसमें हमने डिवाइड किया है मेजरली प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम। पेड़ पौधे और जानवरों में, जैसे हम मनुष्य को अगर देखा जाए, इंसानों को देखा जाए, वो भी एनिमल किंगडम का पार्ट है। तो पेड़ पौधों और एनिमल किंगडम में हमने डिवाइड किया गया है अर्थ को। तो वो डोमेन है जो इंटरैक्ट करती है और एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होती है।
एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट कैसे होती है? अगर मान लीजिए आपने पेड़ काट दिए, लिथोस्फेयर में आपने चेंज करा, पेड़ काट दिए, तो अब क्या होगा, ऑक्सीजन जनरेशन उतना नहीं हो पाएगा, और पेड़ अगर कट गए तो कार्बन डाइऑक्साइड का एब्जॉर्प्शन, कार्बन डाइऑक्साइड मात्रा में ज़्यादा हो जाएगी एटमॉस्फेयर में। तो लिथोस्फेयर में आपने चेंज करा, पेड़ काट दिए, तो उससे क्या हुआ, हरियाली खत्म कर दी, एटमॉस्फेयर में चेंज आ गया, कैसे, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा बढ़ गया। चलिए ठीक है, उसी तरह से कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं, नेचुरल चेंजेस की वजह से भी कभी-कभी क्या होता है, चेंज आ जाता है बायोस्फीयर में और लाइफ की लाइफ वहाँ पर चेंज हो जाती है। जैसे मान लीजिए सुनामी एक ऐसा natural, natural phenomena, nature, natural incident था जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कुछ पार्ट जो है अंडमान निकोबार का वो डूब गया, यानी कॉन्टिनेंट भी थोड़ा सा पानी के अंदर कॉन्टिनेंट वो डूब गया, ठीक है, कॉन्टिनेंट का वो पार्ट यानी अंडमान निकोबार पानी के अंदर डूब गया। चलिए, तो यहाँ पर भी क्या हुआ, यहाँ पर लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो गई। कैसे? बायोस्फीयर डिस्टर्ब हो गया, ठीक है, क्योंकि ज़मीन का वो पार्ट अब थोड़ा वहाँ पर चला गया है तो अब उसके वजह से चेंजेस आ गए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, आप देख सकते हैं बायोस्फीयर मैंने क्या बताया, चेंजेस आ गए, यानी बायोस्फीयर बहुत ही, बहुत ही थिन, बहुत ही नैरो और बहुत ही नाजुक चीज़ होती है जिसमें थोड़े से चेंजेस से काफ़ी चीज़ें चेंज हो जाती है, ठीक है, जिसमें हमने पढ़ा इंटरडिपेंडेंस होती है तीनों जोन्स की। उसी तरह से अगर आप नदी के अंदर, पानी के अंदर वेस्ट डिस्चार्ज कर दें, ठीक है, वेस्ट प्रोडक्ट्स डाल दें, तो उसकी वजह से भी वहाँ पर लाइफ डिस्टर्ब हो सकती है। तो एक बैलेंस बहुत ज़रूरी है बायोस्फीयर में, ठीक है, बायोस्फीयर में एक बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से हम देखते हैं बायोस्फीयर का बैलेंस, बैलेंस जो है वो बिगड़ने की वजह से हम देखते हैं कार्बन डाइऑक्साइड मात्रा में ज़्यादा बढ़ गई है, जिसकी वजह से ग्लोबल जो टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है। क्यों? जैसे बताया कार्बन डाइऑक्साइड अगर ज़्यादा एटमॉस्फेयर में हो जाएगी, वो ज़्यादा हीट को ट्रैप करेगी, तो अर्थ का टेम्परेचर ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा, तो उसको हमने बोला ग्लोबल वार्मिंग, यानी अर्थ की वार्मिंग। उसी तरह से आज बहुत चर्चा का विषय बना है क्लाइमेट चेंज, और क्लाइमेट चेंज भी बायोस्फीयर में जो बैलेंस है इन लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, इन सब का जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब होने की वजह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है बहुत ही अननेचुरल तरीकों से। क्लाइमेट चेंज नेचुरल भी होता है लेकिन अननेचुरल तरीकों से हो रहा है, ये बैलेंस खराब होने की वजह से बायोस्फीयर में तीनों कंपोनेंट्स का। तो ये चैप्टर आई होप आपको समझ आया होगा। ये थोड़ा लंबा चैप्टर था दोस्तों, इसके अंदर काफ़ी डिटेल्स और काफ़ी चीज़ें थी समझने वाली, पिछले चैप्टर की एप्लीकेशंस भी थी। तो आप इस चैप्टर को दोबारा पढ़िए, रिवाइज करिए और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर करिए और अपना ख्याल रखिए दोस्तों, चैनल्स के साथ बने रहिए। धन्यवाद दोस्तों।